Welcome to my channel tried tested trusted. मैं हूं आपके साथ राधा। आज मैं लाई हूं सीताफल यानी custard apple की KHEER। आप इसे कह सकते हैं sitafal basundi भी कहते हैं लोग इसे। अब सोचते होंगे कि सीताफल में इतने बीज रहते हैं, SITAFAL KHEER बनाना बहुत टफ होता होगा, पर ऐसा नहीं है। सीताफल बीज को सेपरेट करना बहुत ही आसान है। आप देखिए वीडियो में मैं कैसे बना रही हूँ इसे। आप एक स्ट्रेनर लें, मोटी जाली का लें, ज़रूरी नहीं है कोई महीन स्ट्रेनर लेना, और स्पून की मदद से उसका सारा पल्प हम इस स्ट्रेनर में निकाल लेंगे। और किसी भी विस्कर या फोक से हम इसे जब चलाएंगे ना, तो सीताफल का जो पल्प है वो सेपरेट हो जाएगा और सीड्स सेपरेट हो जाएंगे। आप देख सकते हैं वीडियो में कितनी आसानी से बस चलाते चलाते अपने आप ही ये डिसीड हो जाता है और चम्मच से या हाथों से आप इसके सीड्स को सेपरेट कर लें। थोड़ा सा जो पल्प है चलाते वक्त स्ट्रेनर से बाहर आ जाता है यानी स्ट्रेन हो जाता है, तो वो बल्कि उस, अ, दूध को, उस KHEER को, कंसिस्टेंसी को थिक करेगा। और बाकी के जो पल्प है जो स्ट्रेनर के ऊपर रह गए हैं उसे हम ग्राइंड नहीं करेंगे, उसे बस ऐसे ही छोड़ देंगे। थोड़े से पीसेस, थोड़े सा पल्प, थोड़ा सा रेशा, और उसी से हमारी KHEER की जो कंसिस्टेंसी है और इस बासुंदी का जो टेक्सचर है वो इन सभी रेशे, पल्प और जो मिक्सचर है उसी का एक मिला-जुला कॉम्बिनेशन रहेगा। अब एक तरफ दूध आप चढ़ा दें बॉईल करने के लिए ताकि दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। हम यहाँ ले रहे हैं डेढ़ लीटर करीबन full cream full fat milk लेंगे ताकि दूध हमारा जो है क्रीमी रहे, थोड़ा सा टेक्सचर KHEER का बहुत ही स्मूथ बने। अब इसे हम थोड़ा-थोड़ा बॉईल करके थोड़ा रिड्यूस कर लेंगे। जब दूध गाढ़ा हो जाए तब हम डालेंगे हमारा ये पल्प, और इसे कम या ज़्यादा आंच करते हुए हम इसे सौटे करते रहेंगे और थोड़ा सा कुक कर लेंगे ताकि सीताफल का जो पल्प, जो कि जो बड़े-बड़े पीसेस हैं वो भी थोड़े से गल जाएं, थोड़े से कुक हो जाएं और आपस में दोनों चीज़ ब्लेंड हो जाए। अब थोड़ा सा गर्म दूध हम एक कटोरी में ले लेंगे ताकि हम इसमें थोड़ी सी केसर की स्ट्रैंड्स डाल के इसे फ्लेवर भी दे दें और थोड़ा सा इसका रंगत भी एनहांस हो जाएगा। अब डाल रही हूँ दो करीबन, दो कटोरी करीबन चीनी, अराउंड 200 ग्राम्स डेढ़ लीटर दूध में। डेढ़ लीटर दूध रिड्यूस होके हाफ हो गया है। दो सीताफल लिया था हमने, थोड़े से केसर की पत्तियाँ, और अब डाल रही हूँ थोड़ा सा इलायची का पाउडर। बस sitafal basundi अब रेडी है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये और गाढ़ा होते जाएगा। इसे गार्निश करें मेवे के साथ और ठंडा ठंडा परोसें और ऐसे भी खा सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Do keep watching my channel, share your feedback. Till the next video, enjoy cooking and enjoy eating.